ओके दोस्तों, welcome my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बना रहे हैं 12 volts 10 ampere battery charger. Use कर रहे हैं पंद्रह जीरो पंद्रह टेन एम्पियर का ट्रांसफार्मर, जो कि स्टेप डाउन कैटेगरी का है। इनपुट में हम 240 वोल्ट्स की एसी इनपुट कराएंगे, लाइन इनपुट कराएंगे और इस ट्रांसफार्मर के थ्रू हम अपनी 50 एस तक या फिर 60 80 एस तक की बैटरी को चार्ज कर पाएंगे। हमें क्या करना है, यहाँ पर तीन वायर देखने को मिल रहे हैं इसके आउटपुट सेक्शन में, ठीक है। ये वायर थिक होंगे यानी कि ये आउटपुट के वायर हैं, मोटे वायर हैं यानी ये आउटपुट के वायर हैं। अब हम सबसे पहले इन तीन वायर में से जो बीच वाला वायर है, जो सेंटर का वायर है, उसमें से एक वायर निकाल लेंगे कनेक्ट करके, जो कि हमारा नेगेटिव का वायर बनेगा, ठीक है। और इस ट्रांसफार्मर को मैंने इसलिए यूज़ करा क्योंकि इसकी हेल्प से हम फ्यूचर में 24 वोल्ट के बैटरी सिस्टम को भी चार्ज कर सकते हैं। अब बचे हुए दो वायर जो आपको दिख रहे हैं उसमें आप लोग को इस तरीके से डायोड के कनेक्शन करके लगाने हैं। यह 6 एम्पियर के डायोड है, ईच डायोड 6 एम्पियर का है, यह आप देख सकते हैं। और इसकी सिल्वर लाइन को एक तरफ जोड़ करके इस तरीके से वायर को बना करके लगाना है। यह हमें पॉजिटिव देगा। यह हमने डायोड का एक सिरा लगा दिया, अब ये हम दूसरे डायोड को भी लगा रहे हैं। ये चीज़ हमने इतना स्टेप कंप्लीट कर दिया है, देख सकते हैं आप। यहाँ से इस तरीके से, यहाँ से इस तरीके से कॉइल से पॉजिटिव घूम करके मिलेगा और बीच वाली जो पिन है वहाँ से हमें नेगेटिव मिलेगा। अब हम इनपुट में यानी कि लाइन को कनेक्ट करेंगे, तो यहाँ पर हम इस तरीके से एक छोटी सी डोरी का इस्तेमाल करेंगे, एक छोटे से वायर का इस्तेमाल करेंगे और उसको पहले ट्विस्ट कर लेंगे और इस पर थोड़ा फ्लक्स लगाएंगे। इससे क्या होगा, कॉपर पर जो पकड़ है सोल्डरिंग की वो बहुत अच्छी हो जाएगी। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पकड़ है, हम इसको खींच भी लेंगे तभी भी हमारा सोल्डर आउट नहीं होगा। अब हम देख सकते हैं हमारे पास पॉजिटिव नेगेटिव वायर आ गए हैं और हमारा ये battery charger बन के रेडी हो गया है, ठीक है। बस अब हम मेन लाइन पर टेपिंग कर देंगे, सेफ्टी तरीके से हम इसको काम को करेंगे। अब देख सकते हैं इससे आउटपुट हमें 14.2 वोल्ट मिल रही है, 14.3 वोल्ट मिल रही है, जिससे कि हमारी लेड एसिड बैटरी बहुत आराम से चार्ज हो जाएगी। अभी मेरी बैटरी फुल चार्ज है, तो आप देख सकते हैं कनेक्ट करने पर बैटरी की वोल्टेज ओवर जा रही है, ठीक है, ये देख सकते हैं। और जो चार्जिंग करंट है वो भी कम जा रहा है, केवल 6.5 एम्पियर जा रहा है, ठीक है। जब हमारी बैटरी डाउन होगी तो पूरा 10 एम्पियर का करंट इस ट्रांसफार्मर से जाएगा। अभी हमारी बैटरी फुल कंडीशन में है तभी भी 7 एम्पियर जा रहा है। बहुत पावरफुल battery charger है ये।
अस्सी एच, सौ एच तक की बैटरी को आराम से चार्ज कर देगा दस घंटे में। आपको इसके ऊपर कूलिंग फ़ैन भी लगाना होगा अगर आप इसको चार घंटे से ज़्यादा लगातार चला रहे हैं। यह कॉपर वाइंडिंग का ट्रांसफार्मर है और आप चाहें तो यहाँ पर ज़ीरो पंद्रह का ट्रांसफार्मर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ आपको ब्रिज रेक्टिफायर लगाना पड़ेगा। मैंने यहाँ पर पंद्रह जीरो पंद्रह का यूज़ करा है, जिस पर मैंने सेंटर टेप रेक्टिफायर बनाया है। यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है।